Hello friends, Vighnaharta group tuitions आपके लिए VGT online इस यूट्यूब चैनल पर हर दिन एजुकेशनल वीडियोज शेयर कर रहा है। ये वीडियोज आपको फास्ट मिलने के लिए अभी वीडियो के नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उसे क्लिक कीजिए।
दोस्तों। तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो तो सबसे पहले मैं आपको बताऊँगा कि हम लोग ने क्या क्या जो टॉपिक है वो कवर कर लिया है हमारे चैप्टर नंबर वन में, जिसका नाम है Laws Of Motion. तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमने मोशन ऑफ एन ऑब्जेक्ट का डेफिनेशन, डिस्प्लेसमेंट एंड डिस्टेंस, ये टॉपिक जो है हमारा हो चुका है, उसका डेफिनेशन हमने दोनों चीज़ का देख लिया था। साथ ही में हमने डिस्कस किया था स्पीड क्या होता है एंड वेलोसिटी क्या होता है, ये दोनों चीज़ के फॉर्मूले के साथ हमने डिस्कशन कर लिया था। एक हमने न्यूमेरिकल देखा था जिसमें हमने देखा था कि डिस्टेंस के और जो आपका डिस्प्लेसमेंट है इसके ऊपर हमने न्यूमेरिकल सॉल्व किए थे। उसके बाद हमने जो हमारा सेकंड वीडियो था ये चैप्टर के ऊपर, जिसमें हमने डिस्कस किया था uniform and non uniform linear motion क्या होता है, विद एग्जांपल हमने डिस्कस किया था अमर अकबर एंथनी के एग्जांपल से। एक्सेलरेशन क्या होता है, उसका फॉर्मूला क्या होता है, ये सभी चीज़ हमने डिस्कस किया हुआ है। साथ ही हमने डिस्कस किया था positive, negative and zero acceleration. तो आज के इस वीडियो में हम शुरू करने वाले हैं दोस्तों हमारा अगला टॉपिक, जिसका नाम है distance time graph for uniform motion. क्या होता है डिस्टेंस टाइम ग्राफ? तो नॉर्मली आप देख पा रहे हो कोई भी ग्राफ में सबको पता है एक एक्स एक्सिस रहता है, एक वाई एक्सिस होता है। तो ये आप देख पा रहे हो यहाँ पे हमारा एक्स एक्सिस इस डायरेक्शन में है और यहाँ पे आपका वाई डायरेक्शन है इस डायरेक्शन में, ठीक है। तो ये दोनों में क्या है, आपको सबसे पहले तो एक आपको टेबल दिया हुआ है, आप देख पा रहे हो ये जो आपको एक टेबल दिया हुआ है इसमें दो चीज़ दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है, सबसे पहले आपको एक कॉलम में दिया हुआ है टाइम, दूसरे कॉलम में डिस्टेंस दिया हुआ है मीटर में। अभी आपको एक ग्राफ पे क्या करना है, मतलब आप देखोगे यहाँ पे तो एक्स एक्सिस में मैं आपको ये ग्राफ में ही ये ड्रॉ करके दिखाने वाला हूँ, आपको अपने नोटबुक में प्रैक्टिस करना है, ठीक है। थोड़ा सा इसको मैं जूम कर लेता हूँ अपनी तरफ, ठीक है, ठीक है दोस्तों, जूम तो नहीं हो रहा है, हाँ हो गया, ओके। तो आप देख सकते हो यहाँ पे एक ग्राफ जो है मैं इसमें डायरेक्टली ड्रॉ करूँगा। तो सबसे पहले हम लोग जो टाइम है उसको यहाँ पे हम लोग ने एक्स एक्सिस में ड्रॉ कर रखा है। एक्स एक्सिस में ड्रॉ कर दिया, मतलब यहाँ पे टाइम क्या बोला, यहाँ पे आप देखोगे कॉलम में zero, ten, twenty, thirty, forty. तो इससे आपको क्या पता चल रहा है कि हर टेन टेन सेकेंड्स के डिस्टेंस पे यहाँ पे जो एक्स एक्सिस है वहाँ पे बनाया हुआ है। तो यहाँ पे भी हमने टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी आप देख पा रहे होगे ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty ऐसा करके एटी तक बना दिया है, ठीक है। ये हमने बनाया। उसके बाद हमने क्या बनाया, यहाँ पे डिस्टेंस बनाया हुआ है, ठीक है। तो डिस्टेंस आप देख सकते हो हमने यहाँ पे वाई एक्सिस पे डिस्टेंस बनाया हुआ है जो कि zero, fifteen, thirty, forty five, sixty, मतलब हर फिफ्टीन पे डिस्टेंस पे। तो लेकिन ये आपकी मर्जी होती है, आपको फिफ्टीन पे बनाना है, ट्वेंटी पे बनाना है। तो यहाँ पे लोग ने ऑलरेडी जो बनाया वो ट्वेंटी के हिसाब से डिस्टेंस दिया हुआ है। आप कितना भी ले सकते हो, टेन का दे सकते हो, फिफ्टीन का दे सकते हो, ट्वेंटी का दे सकते हो, आपको जितना देना है उतना आप डिस्टेंस दे सकते हो। तो ten, forty, sixty, eighty, hundred, one forty तक दे दिया है, ताकि क्योंकि यहाँ पे सबसे मैक्सिमम एक सौ पाँच है तो हमने उससे ज़्यादा ही लेना है, एक सौ चालीस तक ले लिया है यहाँ पे। ओके, अब शुरू करते हैं हम बनाना, ठीक है। तो ग्राफ कैसे बनाते हैं, सबसे पहले हम लोग को यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे भी जीरो है।
मतलब हमारा जो पहला पॉइंट आएगा लोकेट, पॉइंट को लोकेट करना होता है यहाँ पे, तो पहला पॉइंट यहाँ पे ही आ जाएगा आपका, that is यहाँ पे आपका जीरो एक्स एक्सिस भी है, जीरो वाई एक्सिस भी है। अब उसके बाद देखोगे टाइम, अगला जो कॉलम है यहाँ पे टेन और फिफ्टीन दिया है, मतलब आपका टाइम टेन है, तो टाइम यहाँ पे टेन है और आपका डिस्टेंस कितना है फिफ्टीन है, तो टाइम टेन और डिस्टेंस फिफ्टीन कितना आएगा लगभग यहाँ पे आएगा आपका, ठीक है फिफ्टीन, ठीक है, टाइम टेन पे डिस्टेंस फिफ्टीन आ गया, ठीक है। वैसे ही आपका टाइम ट्वेंटी पे डिस्टेंस कितना है थर्टी, ठीक है, टाइम ट्वेंटी पे डिस्टेंस कितना है थर्टी, तो यहाँ पे आ जाएगा लगभग, ठीक है। आपको अपने अकॉर्डिंगली बनाना है। वैसे टाइम थर्टी पे डिस्टेंस कितना है फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव कहाँ आएगा लगभग फोर्टी और सिक्सटी के कहीं ना कहीं बीच में आ जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका फोर्टी फाइव, ठीक है, थर्टी पे आ जाएगा, यहाँ पे थोड़ा सा इधर ये साइड बना दो, ठीक है। उसके बाद आपका, अ, थर्टी पे फोर्टी फाइव है, ये तो हमने बना लिया। उसके बाद फोर्टी पे सिक्सटी, आप देखोगे ये फोर्टी वाले लाइन पे सिक्सटी बनाना है, मतलब बराबर इधर आ जाएगा आपका, ठीक है, फोर्टी वाले लाइन पे सिक्सटी। उसके बाद फिफ्टी पे आप देखोगे फिफ्टी पे सेवेंटी फाइव बनाना है, मतलब फिफ्टी वाले लाइन पे रहो एक्स में और यहाँ पे सिक्सटी सेवेंटी फाइव सॉरी, ठीक है, यहाँ पे हमना हमारा पॉइंट जो है मिट गया है। वापस से मैं एक बार ड्रॉ कर लूँ, यहाँ पे था एंड फिर से यहाँ था, एक यहाँ पे आया एंड फिफ्टी पे क्या आएगा सेवेंटी फाइव, तो फिर सेवेंटी फाइव मतलब एटी के पहले आ जाएगा फिफ्टी पे, तो यहाँ पे ड्रॉ कर लिया, ठीक है। एंड सिक्सटी पे नाइन्टी है, सिक्सटी वाले लाइन पे नाइन्टी मतलब हंड्रेड से पहले, मतलब थोड़ा यहाँ पे बना लो। एंड सेवेंटी पे वन जीरो फाइव, तो सेवेंटी लाइन पे वन जीरो फाइव मतलब हमारा लगभग सौ के थोड़ा सा ऊपर यहाँ पे। अब क्या करना है, ये सब पॉइंट्स को यहाँ पे आपके जीरो वाले पॉइंट से क्या करना है, कनेक्ट करना है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपली इसको एक यहाँ से हर पॉइंट को कनेक्ट कर देना है। तो जैसे ही आपने कनेक्ट किया तो आप ये नोटिस करोगे कि जो आपका लाइन बना है ना वो एकदम एग्जैक्टली स्ट्रेट लाइन बना है, ठीक है। आप देख पा रहे हो स्ट्रेट लाइन स्लोप में गया है, वो ऊपर जा रहा है, इंक्लाइन हो रहा है, लेकिन वो लाइन एकदम स्ट्रेट हो रहा है। तो अगर ये लाइन स्ट्रेट बन रहा है तो इसका मतलब क्या होता है दोस्तों कि जो भी आपका यहाँ पे ग्राफ दिया हुआ है टाइम डिस्टेंस का, वो एक यूनिफॉर्म लीनियर मोशन का ग्राफ है दोस्तों। तो ये हम लोग को आइडेंटिफाई करवाता है, ठीक है। तो ये हम लोग को यूनिफॉर्म लीनियर मोशन पता है, टाइम के हिसाब से डिस्टेंस हर टेन सेकंड पे फिफ्टीन फिफ्टीन चेंज हो रहा है। आप देख पा रहे हो ग्राफ में भी जो हमने एग्जांपल प्रीवियस अमर एंथनी का लिखा ही था हमने, तो उसमें टाइम के साथ हर टेन सेकंड पे पंद्रह, अ, मीटर जा रहा है, हर टेन सेकंड पे पंद्रह मीटर, हर टेन सेकंड पे पंद्रह मीटर। तो हम लोग का ग्राफ जो था इसके लिए यहाँ पे स्ट्रेट लाइन आया था। तो सेम इसके लिए आपको एक और ग्राफ दिया हुआ है यहाँ पे नॉन यूनिफॉर्म लीनियर मोशन के लिए, यहाँ पे आपको खुद से ड्रॉ करना है एंड मुझे आपको होमवर्क में ये क्वेश्चन दे रहा हूँ मैं, आप लोग को ड्रॉ करना है एंड आपका कैसे ग्राफ बन रहा है, स्ट्रेट बन रहा है कि टेढ़ा बन रहा है कि कैसा बन रहा है, वो मुझे फटाफट कमेंट करके ड्रॉ करके बताओ। और, अ, ड्रॉ मत करो, मतलब अपने पास ड्रॉ करो एंड मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ कि कैसे बना, सीधा बना, टेढ़ा बना, कैसे बना, वो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दो दोस्तों, ठीक है दोस्तों। आगे जो हमारा है सेम वेलोसिटी टाइम ग्राफ है, तो इसको भी आपको करना है, इसके बारे में मैं ज़्यादा बताऊंगा नहीं, सेम वैसे ही है, आपको यहाँ पे टेबल दिया होगा, टेबल के हिसाब से बनाना है। आगे जो हमारा टॉपिक है वो टोटल ग्राफिकल मेथड है एंड यहाँ पे रिलेशनशिप बिटवीन वेलोसिटी टाइम, जिसके हेल्प से हम क्या करेंगे, इक्वेशन निकालेंगे, लेकिन आज वो हम लोग नहीं करेंगे क्योंकि उसके लिए ज़्यादा टाइम लगता है, तो वो एक ही वीडियो में कवर करना चाहूँगा। तो इसके लिए आज के लिए मैं इतना ही रखूँगा ये वीडियो को, जिसमें हमने सिर्फ और सिर्फ क्या देखा, how to plot the velocity एंड टाइम या फिर time and distance graph in case of uniform linear motion and non uniform linear motion में ये आपको मुझे ड्रॉ करके बताना है एंड फटाफट मुझे कमेंट करके बताना है। तो दोस्तों I hope कैसे ड्रॉ करते हैं because exam point of view काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछता है आपको ग्राफ ड्रॉ करने।
तो फ्रेंड्स, इस लेसन का आगे का भाग हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर के माध्यम से देखेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो उसको लाइक ज़रूर करो और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स तक उसको शेयर करो। और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी वीडियो के नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उसे क्लिक कीजिए ताकि आपको नेक्स्ट वीडियोस का अपडेट फास्ट मिल सके। Thank you.